हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी ठीक हूँ और फिर से हाजिर हो चुकी हूँ एक यूज़फुल यूनिक वीडियो में, जो कि बहुत ज़्यादा काम आएगी आपके और बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। तो ज़रूरी इन्फॉर्मेशन भी दूंगी लास्ट में आपको, तो पूरा देखिएगा वीडियो को, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। चलिए फटाफट वीडियो को शुरू कर लेते हैं। जब हमारे घर में मॉर्टिन लिक्विड आता है और वो ख़त्म हो जाता है तो उसका ये वो बॉटल होता है, बॉक्स होता है, ये बच जाता है और एज यूजुअल हम इसे फेंक देते हैं। सभी लोग यही करते हैं तो आप भी यही करते होगे, लेकिन रुक जाइए, इसे फेंकने की ज़रूरत नहीं है। इसका एक बहुत ही बेहतरीन जुगाड़ यूज़ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले इसकी कैप को हम बाहर निकालेंगे और ले लेंगे अपने घर में पड़ा हुआ किसी भी ब्रांड का, किसी भी कंपनी का एक परफ्यूम, जो कुछ भी आप यूज़ करते हो। और इस बॉटल के अंदर हम इस परफ्यूम को स्प्रे करेंगे, चार छः बार स्प्रे कर लेंगे और उसके बाद आपको इसका यूज़ मैं बताती हूँ। तो इसके कैप को हम लगाएंगे, थोड़ा सा स्प्रे हो गया है, बहुत ज़्यादा नहीं किया है, सिर्फ आपको बताने के लिए कर रही हूँ। स्प्रे करने के बाद कैप को लगा देंगे और उसके बाद इस मॉर्टिन लिक्विड के बॉटल पे हम उस मशीन को भी लगाएंगे जिससे हम इसे यूज़ कर सकेंगे आराम से। तो जब कभी भी आपके घर में मेहमान आने वाले हों और आपका बाथरूम बदबूदार हो ना, तो आप इसे पाँच दस सेकंड के लिए अपने बाथरूम में भी लगा सकते हो, अपने रूम में भी लगा सकते हो। एक बहुत ही छोटे से जुगाड़ से अपने रूम को, अपने बाथरूम को खुशबूदार बना सकते हो। अगर थोड़ा ही स्प्रे किया है ना तो इस मशीन को इस तरीके से पलट कर लगा लो, ऑन कर दो और एक्टिव मोड पे कर दोगे ना तो फटाफट रूम एकदम से खुशबूदार हो जाएगा, बाथरूम एकदम से खुशबूदार हो जाएगा, बदबू की जो शिकायत है वो ख़त्म होगी और रूम फ्रेशनर भी ख़रीदना नहीं पड़ेगा। जब कभी हमारे पास इस टाइप का बॉटल बदबूदार हो जाता है, मतलब स्मेल आने लगती है ना, काफ़ी टाइम तक यूज़ करते हैं हम और इसमें से स्मेल आने लगती है, या फिर हम स्मेल ना भी आए तो भी हम इसे धोते ज़रूर हैं। तो इसके धोने का जो तरीका है वो मैं आपको आज बताने वाली हूँ। तो जब कभी हमारे घर में पेस्ट ख़त्म हो जाए और उसका रैपर बच जाए तो उसको फेंकने की ज़रूरत नहीं है, उसको इस तरीके से यूज़ कर, क्योंकि हम तो इसे फेंकने ही वाले थे, यूज़ कर लेंगे तो हमारा क्या ही जाने वाला है। इसे इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में काट कर हम यहाँ पे अपने फ्लास्क बॉटल में डाल देंगे। डालने के बाद हम इसमें डालेंगे पानी। आप चाहे गर्म पानी ले सकते हो, नॉर्मल पानी भी ले सकते हो। और उसके बाद इसके कैप को आप लगा दीजिए और अच्छे से इसे शेक कीजिए। उतने टाइम तक शेक कीजिए जब तक कि आपको लगे ना कि ये साफ़ हो गया होगा। जो हमने पेस्ट का कट किया है ना, वो थोड़ा सा उससे और पेस्ट से दोनों से हमारा जो बॉटल होगा वो साफ़ होगा। कहीं किनारों वगैरह पर अगर कोई डस्ट गंदगी जमी हुई होगी तो हमने जो पेस्ट का कट किया है उस पार्ट से वो साफ़ हो जाएगा, क्लीन हो जाएगा, जैसे स्क्रबर का काम करेगा वो बहुत अच्छे से, और हमारा जो बॉटल होगा क्लीन हो जाएगा। हमने इसके पानी को फेंका नहीं है, एक बर्तन में पलट लिया है और बॉटल का ऊपरी हिस्सा भी हम इसी से क्लीन कर लेंगे। उसके बाद हम इसे एक साफ़ पानी से अच्छे से दो तीन बार अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद अगर आपको इसमें लगता है कि पेस्ट की स्मेल आ रही है तो एक बार इसमें आप गर्म पानी डाल के सेक कर लेंगे, वो पेस्ट की स्मेल भी चली जाएगी। और उसके बाद आप इसमें पानी भर के आराम से पी सकते हैं, दूध भी कहीं भर कर ले जा सकते हैं, जैसे भी आप यूज़ करना चाहते हो। बस आप धोने के बाद इसे पलट कर ज़रूर रखेंगे, उसके बाद ही यूज़ करेंगे। जब कभी हमारे घर में ना दूध उबल कर गिर जाता है, अक्सर होता है ऐसा, उबल कर गिर गया, हम और कामों में लगे हुए हैं और हमने इसे इग्नोर कर दिया, लेकिन इसे इग्नोर नहीं करना है। सारे काम छोड़कर सबसे पहले जब आपके गैस स्टोव पर, किचन स्लैब पर दूध उबल के गिर जाए, सारे काम छोड़ के आप तुरंत के तुरंत ही उसे वहाँ से क्लीन करिए, क्योंकि अगर आप तुरंत के तुरंत नहीं क्लीन करेंगे तो दूध की क्वालिटी होती है, कुछ टाइम बाद वो जम जाता है, स्टोव पे जम जाएगा, किचन स्लैब पे वहीं पे जम जाएगा, यानी कि सूख जाएगा। तो सूख जाने के बाद जब हम इसे साफ़ करेंगे ना तो ये बहुत टाइम टेकिंग हो जाता है। अगर इस काम में हमें दो मिनट लगना है तुरंत में, तो हमें ज़रूर इसमें दस मिनट लगेगा। जिस कपड़े से हम इसे पोंछेंगे उसमें भी चिकनाई लग जाएगी, तो उसे भी डिटर्जेंट वगैरह से हमें क्लीन करना पड़ेगा। तो इन सबसे बचने के लिए फटाफट से अगर आपके घर में दूध बह जाए ना, तुरंत के तुरंत उसे क्लीन कीजिए और अपना जो टाइम है उसे सेव कीजिए, क्योंकि आज के टाइम में ना टाइम किसी के पास भी नहीं है। और टाइम बचाने के लिए आप इस चीज़ को कभी भी इग्नोर मत कीजिएगा। उम्मीद यही कर रही हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आ रही होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। जब हमारा झाड़ू होता है ना, इस तरीके से मुड़ा मुड़ा सा फैला फैला सा हो जाता है यूज़ करते करते, तो इसे हम चाहते हैं कि ये इकट्ठे ना है, इस टाइप से ये फैला फैला सा ना रहे, देखने में अच्छा नहीं लगता। और कहीं ऐसी जगह हमने रख दिया है जहाँ आना जाना बहुत ज़्यादा है, तो किसी के पाँव वाँव में भी फैला हुआ झाड़ू टच हो जाता है, जो कि टच नहीं होना चाहिए। तो हमारे पास तो पुरानी चूड़ियाँ ज़रूर पड़ी रहती हैं, उनको ले लीजिए और इस तरीके से अपने झाड़ू पे पहना दीजिए। जब आपका झाड़ू थोड़ा सा भरा भरा घना घना होगा तो चूड़ियाँ फिट पड़ जाएंगी, नहीं तो थोड़ी सी बड़ी भी लग सकती हैं। अगर छोटी चूड़ियाँ हों तो इस तरीके से पहना देंगी और अच्छे से इकट्ठा हो जाएगा। यहाँ पे मैंने ढेर सारी चूड़ियाँ पहना दी हैं, लेकिन आप चाहो तो दो तीन चार में भी काम चला सकते हो। इस तरीके से इकट्ठा करके रखोगे अपने झाड़ू को, किसी के पैर में भी नहीं लगेगा और देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा।
और एक तरीके से हमने अपने झाड़ू का श्रृंगार ही कर दिया है। देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत तो लगेगा, इकट्ठा भी हो जाएगा, किसी को टच भी नहीं होगा। और जब कभी हमें इसे यूज़ करना होगा मॉर्निंग में, इवनिंग में, तो हम इन चूड़ियों को निकाल लेंगे और उसके बाद झाड़ू घर भर में लगा देंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। अक्सर हम क्या करते हैं, अपने जूतों को धोते हैं तो उसे धोने के बहुत ज़्यादा तरीके आप लोगों को मालूम ही होंगे। आपने डिटर्जेंट से, आपने साबुन से इसे ज़रूर धोया होगा, लेकिन आज आप इसे शैम्पू से धोने वाले हैं, यानी कि हम इसे शैम्पू से क्लीन करेंगे और इसके बेनिफिट भी मैं बताऊंगी आपको। जब हम इसे शैम्पू से क्लीन करेंगे ना तो वो रिज़ल्ट भी मैं आपको दिखाऊंगी कितना अच्छे से ये क्लीन होता है। जब हम सर्फ से धोते हैं या फिर कपड़े वाले साबुन से हम इसे वॉश करते हैं, क्लीन करना चाहते हैं, उतने अच्छे से हमारा जो शूज होता है ना अच्छे से क्लीन नहीं होता। साथ ही साथ कहीं-कहीं रफ़ हो जाता है। जो कास्टिक होता है शैम्पू में, साबुन में वो बहुत ज़्यादा होता है, तो हमारे जो जूते होते हैं ना उनको वो ख़राब कर देता है। तो कभी भी अगर आप धोते हो अपने महंगे महंगे शूज को तो आप थोड़ा सा एक पुड़िया शैम्पू का ले सकते हैं, अगर आप डब्बे वाला नहीं रखते हैं तो, या फिर कोई भी कंपनी का आपके पास शैम्पू हो उसी के मदद से आप इसे धोइएगा। हल्का हल्का ब्रश मैंने मार दिया था, दस मिनट के लिए रख दिया था और एक पुराना सॉक्स हाथों में पहन लिया, जिससे कि अगर किसी के नेल बहुत अच्छे हो ना तो जूता धोते टाइम उसके नेल ख़राब ना हो, ये जो प्रॉब्लम होती है वो फेस ना करनी पड़े। इसके लिए हम पुराना सॉक्स पहनेंगे और उसी पुराने सॉक्स की मदद से इसे घिसेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग ना जिस भी हाथ से काम करते हो, मैं दाहिने हाथ से काम करती हूँ तो दाहिने हाथ में पहना है, आप बाएं हाथ से काम करते हो तो बाएं हाथ में पहन लो। एक हाथ से सिर्फ हमें पकड़ना है और इसे अच्छे से घिसते हुए जाना है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल लो, फिर घिस लो। दोनों जूतों को इस तरीके से आप घिस लीजिए। जितना अच्छा रिजल्ट आपको इससे मिलेगा ना, यकीन मानिए कि आप चाहे डिटर्जेंट से साफ़ करिए, कपड़े वाले साबुन से साफ़ करिए, आपको उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। बहुत अच्छे से ये क्लीन हो जाता है। उसके बाद इसकी जो डोरियाँ होती हैं, लेसेस होते हैं ना, उनको भी मैंने निकाल लिया है और उसके बाद भी इसे थोड़ा सा मैं रब कर दे रही हूँ। हल्के हल्के हाथों से हमें करना है, बहुत ज़ोर नहीं लगाना है होता है। बहुत ही महंगे महंगे जूते हमारे घर में हमारे हस्बैंड वगैरह ख़रीद के ले आते हैं, उनके जूतों को थोड़ा सा हमें केयर करना पड़ता है, नहीं तो फिर बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि धोना करना, उसका केयर करना हमारे ही ज़िम्मेदारी होती है, तो फिर वो ख़राब हो जाता है। तो थोड़ा सा इसे केयर के साथ अगर शैम्पू हो तो शैम्पू से आप धुलिए, ये बहुत अच्छे से क्लीन होता है। कहीं कहीं अगर आपको गंदगी दिख रही होगी तो आप इस तरीके से ब्रश मार दीजिएगा, जो पेस्ट करते हैं वो वाला ब्रश रहेगा ना, तो वो जल्दी से गंदगी निकाल देता है। और उसके बाद लेसेस वगैरह सबको हम साफ़ पानी से कई बार धुल लेंगे। और एक बात आप लोग ये नोटिस कर रहे होंगे कि मैं अपने किचन सिंक में ही इसे धो रही हूँ, क्योंकि मेरे पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, कुछ टाइम से मुझे दिक्कतें हैं, तो मैं खड़े होके ज़्यादातर काम कर पाती हूँ, बैठ के नहीं कर पाती हूँ।
और इसी वजह से मैं इसे यहाँ पे धो रही हूँ। बर्तन वगैरह कुछ भी नहीं था उसमें, बाद में मैंने सिंक को क्लीन कर दिया था और इसी वजह से मैंने सिंक में धुला है, तो उसे इग्नोर कीजिएगा। अब मैं इसे ले आई हूँ छत पे और इसे सुखाने के लिए रख रही हूँ। आप देख सकते हो कि कितना अच्छे से ये जूता क्लीन हुआ है। पहले में अब में अंतर आप देख पा रहे होंगे, बिल्कुल भी रफ़ नहीं हुआ है, वैसा का वैसा है और एकदम नया हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, ज़रा भी पसंद आई होगी तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and नमस्ते।